नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं यूथ कंपटीशन के बुक से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि soldering and dc theory से प्रश्न हैं। दोस्तों, ये किसी भी एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए इन प्रश्न को शुरू करते हैं। यदि 0.4 ओम प्रतिरोध के वायर कंडक्टर की लंबाई दोगुनी कर दी जाए जाती है तो इसका प्रतिरोध हो सकता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 0.8 ओम। यदि 0.4 ओम प्रतिरोध के वायर चालक की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो इसका प्रतिरोध दोगुना अर्थात 0.8 ओम हो जाएगा, क्योंकि आर प्रोपोर्शनल एल होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, जब 15 वोल्ट का विभवांतर एक प्रतिरोधक पर लगाया जाता है तो उसमें 3 एम्पियर की धारा बहती है। अगर विद्युत धारा 5 सेकंड तक रहे तो कौन सा कथन मान्य नहीं होगा? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 20 कूलाम। दोस्तों V बराबर आपका दिया है 15 वोल्ट और I बराबर 3 और I बराबर 3 और T बराबर 5 सेकंड, मतलब समय 5 सेकंड दिया है। तो Q बराबर हम निकालेंगे, Q बराबर I T होता है। I का मान 3 है, 3 रख दिया और T का मान मतलब समय कितना है 5 सेकंड, 5 रख दिया तो 15 कूलाम आ गया, जबकि 15 कूलाम यहाँ नहीं आ रहा है। और हमें पावर निकालनी, जैसे पावर शक्ति, तो P बराबर वी आई, V के दर पर हमने 15 रख दिया, I के दर पर 3, 3 एम्पियर की धारा जो है 15 के 3 में गुणा कर दिया, 45 वाट आ गया, 45 वाट इसमें है। और जो ऊर्जा निकालना है, डब्लू बार डब्लू बराबर वी आई टी होता है। वी के दर पर हमने रख दिया 15, आई के दर पर 3, टी के दर पर 5। हमने दोस्तों यहाँ पर P बराबर वी आई होता है, वी आई के दर पर P रख देंगे, P का मान हमने 45 निकाला, 45 का 5 में गुणा कर देंगे तो आपका 225 जूल आ जाएगा। और जो हम प्रतिरोध निकालेंगे, R बराबर V अपान आई, V का मान हमने, V का मान 15 है और I का मान 3, भाग कर देंगे, पाँच ओम आ गया, जो कि ये आ रहा है, लेकिन बीस कूलाम आवेश जो है वो नहीं आ रहा। यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, जब डी वन बराबर जीरो दशमलव पाँच डी टू एल टू बराबर फोर एल वन और दोनों चालक ताम्र के बने हैं तो प्रतिरोध R one upon R two के बीच अनुपात डैश डैश के तुल्य है। दोस्तों इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर बी एक। देखिए दोस्तों, डी वन बराबर जीरो दशमलव पाँच डी टू या डी टू बराबर दो दस मतलब दो डी वन और एल टू बराबर फोर एल वन और दोनों चालक ताम्र के बने हैं तो प्रतिरोध R one upon R two क्या होगा, निकालना है हमें। त्रिज्या त्रिज्या बराबर व्यास डी अपान टू, जबकि अतः R proportional L upon A होता है। दोस्तों आर अपान आर टू बराबर L one upon L two गुणे A two upon A one, ये सूत्र होता है। दोस्तों इसी पर आप रख देंगे, जैसे कि रखा गया एल वन के दर पर एल वन है और एल टू के दर पर फोर एल वन। दोस्तों यहाँ पर इसे मान रखकर इसे हल कर लिया गया, आपका आंसर आ गया एक, यही आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न दोस्तों, एक आर प्रतिरोध वाले तांबे के तार को उसकी दुगनी लंबाई तक कर्षित किया गया है, यदि आयतन अपवर्तित रहे तो इसका प्रतिरोध होगा। दोस्तों इसका आंसर है चार आर. एक आर प्रतिरोध यानी एक प्रतिरोध वाले तांबे के तार को उसकी दुगनी लंबाई तक कर्षित किया गया है, यदि आयतन अपवर्तित रहे तो इसका प्रतिरोध फोर are हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, यदि एक लौह निकिल ताप वैद्युत युग्म से होकर एक ही धारा प्रवाहित की जाए तो जिस संधि से होकर धारा लौह से निकिल की ओर प्रवाहित होती है तो वह गर्म हो जाती है, यह डैश डैश के कारण होती है। दोस्तों इसका आंसर है पेल्टियर प्रभाव। यदि एक लौह निकिल ताप वैद्युत युग्म से होकर एक दिशा में प्रवाहित की जाए तो इस जिस संधि से होकर धारा लौह से निकिल की ओर प्रवाहित होती है वह गर्म हो जाती है, यह पेल्टियर प्रभाव के कारण होती है। अगला प्रश्न दोस्तों, क्रमशः तीन ओम एवं छः ओम प्रतिरोध के सीरीज में 18 वोल्ट की बैटरी से जुड़े हैं, तो इस सर्किट में गुजरने वाली धारा दोस्तों दोस्तों इस सीरीज में है तो सीरीज में जोड़ लेंगे, छः और तीन नौ हो जाएगा, नौ ओम हो जाएगा आपका। और हमें क्या निकालना, धारा आई बराबर वी अपान आर होता है, वी का मान अठारह है, आर का मान नौ, भाग कर देंगे आपका दो आ जाएगा आंसर, दो एम्पियर सही उत्तर है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में कुल प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसमें कुल प्रतिरोध निकालना है, पहले इसे और ए और बी को समांतर क्रम में जोड़ लेंगे, one upon two plus one upon two. दोस्तों ये आ जाएगा दो बटे दो, एक आ जाएगा, एक और एक को श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा दो ओम। अगला प्रश्न दोस्तों, विशिष्ट प्रतिरोधी परिपथ में राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, धारा वोल्टेज के साथ फेज में रहती है। अगला प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न जाने से पहले इसकी व्याख्या देखते हैं दोस्तों। विशिष्ट प्रतिरोधी परिपथ में धारा वोल्टेज के साथ फेज में रहती है। विशिष्ट प्रतिरोध चालक के ताप पर ताप एवं उस पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चालक का प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? Right answer option number D, B और सी दोनों पर। दोस्तों चालक का प्रतिरोध ताप एवं पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है तथा प्रतिरोध लंबाई एवं क्षेत्रफल दोनों पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न दोस्तों, एक हज़ार वाट 200 वोल्ट वाली एक विद्युत स्थिति की तापन कुंडली का प्रतिरोध कितना होगा? दोस्तों इसमें प्रतिरोध निकालना है, आर बराबर वी स्क्वायर अपान पी होता है, जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है। वी का मान हमने 200 रखा, 200 का वर्ग कर देंगे, दो बार कर देंगे, अब वन अप, मतलब वो अपान में 1000 से भाग दे देंगे तो आपका 40 ओम आ जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न दोस्तों, समान वोल्टेज पर प्रयुक्त करने के लिए 200 वाट बल्ब और 100 वाट बल्ब के फिलामेंट प्रतिरोध क्रमशः R1 और R2 design किए गए हैं, तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, R2 का मान R1 से दोगुना। चलिए दोस्तों इसे देखते हैं।
एल वन हेतु आर वन बराबर वी स्क्वायर अपान दो सौ, समीकरण फर्स्ट लैंप एल टू के द्वारा आर टू बराबर वी स्क्वायर अपान सौ, समीकरण सेकंड। दोस्तों R one upon R two से भाग देने पर तो मान रखेंगे, वी स्क्वायर वी स्क्वायर कट जाएगा, इसमें से दो जीरो, इसमें से दो जीरो कट जाएगा, तो आपका आ जाएगा R one upon R two एक एक बटे दो। फिर दोस्तों आर वन बराबर आर टू अपान दो आ गया, तो आर टू बराबर दो आर वन आपका आ गया, यानी अतः विकल्प डी सही उत्तर है, आर टू का मान आर वन से दोगुना है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर। डीसी श्रेणी व समांतर परिपथ के लिए नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही है? सही उत्तर दोस्तों पावर जुड़ जाती है। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। डीसी श्रेणी व समांतर परिपथ हेतु दोनों शक्ति जुड़ जाती हैं, श्रेणी में वोल्टेज जुड़ते और समांतर में धारा जुड़ती है। पीटी बराबर दोस्तों P one plus P two plus P three, श्रेणी व समांतर दोनों में। श्रेणी में धारा एक समान रहती है तथा समांतर में वोल्टेज समान रहता है हर एक तत्व में। अगला प्रश्न दोस्तों, जब किसी चालक कंडक्टर के द्वारा विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो इसका ताप, दोस्तों इसका उत्तर है बढ़ता है, ताप बढ़ता है। जब किसी चालक के द्वारा विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो इसका ताप बढ़ता है, क्योंकि आई स्क्वायर आर हानि हमेशा ऊष्मा उत्पन्न करती है, जिसके फलस्वरूप ताप बढ़ता बढ़ जाता है। इस प्रभाव का प्रयोग इलेक्ट्रिक आयरन, हीटर, बल्ब आदि में करते हैं। मोह मापनी का उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? राइट आंसर दोस्तों इनमें से कोई नहीं। मोह मापनी का प्रयोग चालक की चालकता मापने मापने में होता है। चालकता का व्युत्क्रम प्रतिरोध होता है। दोस्तों चालकता बराबर यानी जी बराबर वन अपान आर. समानता किसी चालक का ताप बढ़ाने पर चालकता घटती है और प्रतिरोध बढ़ता है। चालक का प्रतिरोध ताप गुणांक धनात्मक होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, सर्किट का पूर्ण प्रतिरोध कितना होगा? दोस्तों इसका प्रतिरोध निकालना है। राइट आंसर तो आपका 25 ओम है। दोस्तों पहले 8 ओम और 8 ओम को समांतर क्रम में निकालेंगे तो वन अपान आठ प्लस वन अपान आठ दोस्तों दो बटे आठ आ जाएगा। तो इसे काटेंगे तो आपका चार ओम आ जाएगा। चार इक्कीस और इक्कीस के साथ श्रेणी में जोड़ेंगे तो आपका पच्चीस सही उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, यदि उपयुक्त परिपथ का अनुपयुक्त वोल्टेज 100 वोल्ट है तो सर्किट में कितनी धारा होगी? राइट आंसर दोस्तों चार एम्पियर। V बराबर सौ वोल्ट तो सर्किट में धारा R बराबर मतलब R बराबर पच्चीस दिया है तो I बराबर V अपान आई होता है, तो V का मान हमने सौ रख दिया, मतलब V I बराबर V अपान R होता है, V का मान हमने सौ रख दिया और R का मान पच्चीस रख दिया, भाग कर दिया, आपका चार एम्पियर आ गया। अगला प्रश्न दोस्तों, इक्कीस ओम प्रतिरोध के सिरों के बीच मापा गया वोल्टेज कितना होगा? राइट आंसर दोस्तों चौरासी वोल्टेज। आर बराबर इक्कीस ओम हेतु वोल्टेज ड्रॉप, V बराबर I R, I का मान हमने रख दिया चार और आर का मान इक्कीस, गुणे कर दिया तो आपका आ गया चौरासी। अगला प्रश्न दोस्तों, आर प्रतिरोध के तार को एन बराबर भागों में काटा जाता है तो फिर इन भागों को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो इनका तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? दोस्तों इसका आंसर है आर बटे एन। आर प्रतिरोध को तार के एन बराबर भाग में बांटा जाता है तो फिर समांतर में जोड़ देते हैं, तुल्य प्रतिरोध आर बटे एन होगा तथा एन समान भाग के प्रतिरोध आर को जिसमें सब आर क्षमता यानी प्रतिरोध क्षमता है, है तो समतुल्य प्रतिरोध आर इक्विवेलेंट बराबर आर अपान एन होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, दो दशमलव दो किलो वाट व दो सौ बीस वोल्ट वाले हीटर का प्रतिरोध कितना होगा? दोस्तों P बराबर दो दशमलव दो किलो वाट दिया है और V बराबर दो सौ बीस, फार्मूला लगा देंगे हम, R बराबर V square upon P, V square का मान हमने रख मतलब V का मान रख दिया हमने दो सौ बीस, डबल स्क्वायर है तो दो कर देंगे मतलब डबल कर देंगे, अपान में दो दशमलव दो रखकर और किलो का मतलब एक हज़ार होता, भाग दे देंगे, आपका बाईस ओम सही उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, शंट प्रतिरोध की तुलना में किसी अमीटर का प्रतिरोध होता है। दोस्तों इसका उत्तर है बहुत अधिक। शंट प्रतिरोध की तुलना में किसी एमीटर का प्रतिरोध बहुत अधिक होता है। शंट प्रतिरोध मैंगनीज का बना होता है जिसका प्रतिरोध ताप गुणांक होता है। इसका प्रयोग उच्च धारा से एमीटर की सुरक्षा हेतु होता है या धारा बाईपास करता है।
20 सेंटीमीटर लंबी तार का प्रतिरोध 5 ओम है, इसे 40 सेंटीमीटर की लंबाई तक एक समान रूप से ताना जाता है, वर्तमान प्रतिरोध होगा। राइट आंसर दोस्तों 10 ओम। चलिए इसकी व्याख्या से देखते हैं। आर वन बराबर पाँच ओम, are to बराबर निकालना हमें, एल वन बराबर बीस है, एल टू बराबर चालीस है। दोस्तों फार्मूले में रख देंगे R one upon R two बराबर L one upon L two. R one का मान पाँच हमने रख दिया, are to निकालना है और एल वन का मान बीस है, एल टू का मान चालीस है। बीस मतलब बीस दूना चालीस और पाँच का दो में गुणा कर देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा दस, पाँच दूने दस ओम आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, एक चार ओम प्रतिरोध तार को एक बीच 180 डिग्री पर मोड़ा गया, इन भागों के दोनों सिरों पर जोड़ दिया गया तो उसका नया प्रतिरोध क्या होगा? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए एक ओम। चलिए दोस्तों इसे देखते हैं। आर वन बराबर रो एल अपान ए बराबर चार ओम, समीकरण फर्स्ट। प्रश्न अनुसार तार के बीच 180 डिग्री पर मोड़ने पर तार की लंबाई आधी हो जाएगी तथा क्षेत्रफल दोगुना हो जाएगा। तो दोस्तों are to बराबर rho L upon two upon two A, समीकरण सेकंड, समीकरण फर्स्ट व सेकंड से दोस्तों दोनों को भाग कर देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा are to बराबर एक ओम। अगला प्रश्न दोस्तों, थर्मिस्टर के लिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है। थर्मिस्टर का प्रयोग, थर्मिस्टर का प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है। इसका प्रयोग आग अलार्म परिपथ में प्रयोग होता है। थर्मिस्टर एक आरेखीय प्रतिरोध होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, स्रोत से अधिक धारा लेने के लिए राइट आंसर दोस्तों प्रतिरोध समांतर जोड़े जाते हैं। स्रोत से अधिक धारा लेने के लिए प्रतिरोध समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। स्रोत से अधिक धारा लेने हेतु प्रतिरोध का मान शून्य होना चाहिए तथा कम होने के लिए होने पर अधिकतम प्रतिरोध होना चाहिए। अधिक प्रतिरोध हेतु सीरीज तथा कम प्रतिरोध हेतु समांतर क्रम में जोड़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, नीचे दिए गए सर्किट में चालकत्व का मान है। चलिए इसे देखते हैं।
ये रहा दोस्तों सर्किट, आप देख रहे हैं। पहले दोस्तों 40 ओम, 20 ओम और 10 ओम, इन्हों इन्हें पहले समांतर क्रम में जोड़ लेंगे, जैसा कि दोस्तों जोड़ा गया है वन अपान दस प्लस वन अपान बीस वन अपान चालीस। दोस्तों इसे समांतर क्रम में जोड़ा गया तो आपका आर बराबर चालीस बटे सात आ गया। तो जी बराबर हमें निकालना है, जी बराबर होता है यानी वन अपान आर यानी प्रतिरोध। वन अपान एक बटे चालीस हमने रख दिया है, मतलब एक बट एक बटे आर बराबर एक बटे चालीस, आर का मान हमने चालीस रख दिया तो इसे हल किया। दोस्तों जैसे वन आर का मान हमारा चालीस बटे सात है, चालीस बटे सात, सात को ऊपर ले गया हमने, सात बटे चालीस आपका जी बराबर आ गया। तो इसे भाग कर दिए तो जी का मान हमारा आ गया जीरो दशमलव एक सात पाँच में हो। अगला प्रश्न दोस्तों, नीचे दिए गए नेटवर्क में ए तथा बी के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा। दोस्तों इसे प्रतिरोध निकालना है। राइट आंसर तो इसमें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आर बटे दो। दोस्तों इसमें दिया गया है परिपथ संतुलित व्हीटस्टोन ब्रिज, इसलिए बीच का प्रतिरोध निष्क्रिय हो जाएगा। दोस्तों ये व्हीट स्टोन ब्रिज है तो इसलिए ये आर का मान जो है ये निष्क्रिय हो गया। और दोस्तों इससे पहले हमने दो प्रतिरोध को हमने श्रेणी क्रम में जोड़ दिया, इधर इसे और इसे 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 दोनों श्रेणी क्रम में जोड़कर फिर इन्हें हमने समांतर क्रम में जोड़ दिया। समांतर क्रम में जोड़ने पर आर आ गया। तो ए व बी की ए व बी के बीच समतुल्य प्रतिरोध आर आया। फिर दोस्तों आर के साथ आर में समांतर क्रम में फिर हमने जोड़ दिया तो आपका आ गया R square upon two R, R से आर से कट गया तो आर बटे दो आपका उत्तर आ गया। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रतिरोध बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग होता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी नाइक्रोम। प्रतिरोध बनाने हेतु नाइक्रोम धातु का उपयोग होता है। नाइक्रोम का प्रतिरोध उच्च होता है। मैंगनीज तथा यूरेका प्रतिरोध बनाने में प्रयोग होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रतिरोध वर्ण कोड में पीला वर्ण का निर्दिष्ट मान होता है। Right answer option number B चार। प्रतिरोध वर्ण कोड में पीला वर्ण का निर्दिष्ट मान चार होता है। इसमें काला, भूरा, लाल, नारंगी, पीला, नीला, बैंगनी तथा स्लेटी, सफेद आदि होते हैं। जैसा कि क्रमशः आप देख रहे हैं, काला का जीरो होता है, भूरा का एक होता है और लाल का दो होता है, नारंगी का तीन, पीला का चार, हरा का पाँच, नीला का छः, बैगनी का सात, स्लेटी का आठ, सफ़ेद का नौ। अगला प्रश्न दोस्तों, चित्र में दिए गए सेल का विद्युत वाहक बल एक दशमलव पाँच वोल्ट है तथा आंतरिक प्रतिरोध जीरो दशमलव तीन ओम है, तो इसे तीन ओम तथा तीन ओम के प्रतिरोधकों के साथ समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तो सेल में प्रवाहित होने वाली धारा का मान निकालना है। दोस्तों हमें धारा निकालनी है, हमें दिया हुआ है V बराबर वी बराबर जो है यानी E या B एक ही है, एक दशमलव पाँच वोल्ट और आर वन तीन ओम दिया है, are to बराबर तीन ये भी दिया है, और हमें आर इक्वलेंट मतलब आर बराबर जीरो दशमलव तीन दिया है। तो पहले दोस्तों हमें आर निकाल लेना है, इसे आर हमने निकाला तो आप आ गया, हमने आर प्रतिरोध निकाला तो नहीं आ गया आर इक्विवेलेंट बराबर एक दशमलव पाँच, इन्हें दोनों को समांतर क्रम में जोड़ लिया गया तो आपका आ गया। फिर दोस्तों आर मतलब आर इक्विवेलेंट प्लस are, इसका आर का मान हमने रख दिया एक दशमलव पाँच और ये छोटा वाला आर इसका मान जीरो दशमलव तीन, इसे जोड़ लिया गया तो आपका आ गया जी एक दशमलव आठ। फिर दोस्तों आई बराबर वी अपान होता है, वी का मान हमारा है एक दशमलव पाँच वोल्ट और आर का मान हमने एक दशमलव आठ निकाला, भाग दे दिया तो आपका लगभग वो जीरो दशमलव आठ चार आया, लगभग हमने मान लिया एक एम्पियर। अगला प्रश्न दोस्तों, चार छः दस ओम के प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़े जाते हैं और उन्हें 200 वोल्ट की आपूर्ति की जाती है, तो चार प्रतिरोध पर वोल्टेज पात होगा। दोस्तों आर वन बराबर चार, are to बराबर छः, वी बराबर दो सौ वोल्ट आर. फिर दोस्तों हमने ये प्रतिरोध जो है श्रेणी क्रम में है, इन्हें हमने श्रेणी क्रम का आप फार्मूला जानते होंगे, तीन मतलब सभी को जोड़ लेते हैं, चार प्लस छः प्लस दस जोड़ लिया तो आपका बीस आ गया, आर इक्विवेलेंट बराबर बीस आया। बीस आने के बाद आर थ्री मतलब इन्हें सबको जोड़ लिया गया तो आई बराबर हम निकाल लिया, आई बराबर वी अपान आर होता है, वी का मान हमने 200 वोल्ट रख दिया और आर का मान हमने 20 रख दिया, भाग दे दिया तो 10 एम्पियर आ गया। सही उत्तर आपका है 10 एम्पियर आया, 10 एम्पियर। फिर हमने चार, चार में चार ओम के वोल्टेज ड्रॉप का मान यानी दस गुणे चार कर दिया, चालीस वोल्ट आ गया। दोस्तों चार चार के अकॉर्डिंग निकालना है तो चार का गुणा कर दिया हमने दस में आई का मान। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित संबंधों में कौन सा संबंध सही है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है आपका, वोल्ट बराबर जूल प्रति कूलाम सही उत्तर है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, और अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।